वेल्कम टू जलपास कीचन एकदम सौफ्ट अने टेस्टी एवी घौना लुटनी नान खटाई आजे बनावी शुँ बहार बेकरी मा मड़े तेना करता पण वधू टेस्टी नान खटाई घरे कई रीते बनावी शकाई ते आज जोईशु अने साथे तमारी पासे ओवन ना होई तो बहार गेस पर कडाई पर कई रीते आनान खटाई ने परफेक्ट रीते बैक करी शकाई ते पन जोईशु कोई पन चातना आटिफिशियल फ्लेवर नो उप्योग कर्यावी ना बनावेली आनान खटाई दानादार गीन उप्योग कर्वाथी नान खटाईनू टेक्शेर वधू सारू बने चे आगी रूम टेंप्रेचेर पर होई ती वातनू खास द्यान राखवायनों चे तमारी घीनू प्रमाण थोडू ओछु लेवू होई तो लई शकाई घी साथे आतियारे पोणो कप खाणनों भूको लिधो छे मैं खाणने मिक्शेर करेंडर माँ ग्राइंड करी ली थी हती एकदम जीनों भूको थाए त्या सुथी तेने ग्राइंड करी अने पछी उप्योग मा लेवानू छे बनने घी अने खाण बनने पोणों क अपलीधा छे घी अने खाणने सरस रित विश्गरनी मद्थी एकदम सरस मिक्स करी ले वाना छे आ हमिश्रणने एकड डिरेक्शनमा मिक्स करवानू हले छे आनने जंचीनी मद्थी पना सराण ताथ California छे मिष्रणने सारे रिते फैटी लईश्यू खानड़ने घीना मिष्रणने जेटलू सारे रिते फैटवामा आवे एटली जनान खटाई वधू सारी बनती होईचे मिष्रणने सारे रिते फैटी लिदूचे न एकदम सरस लाइट अने फ्लफी थाई गएऊँचे अने तम्हें जोई शको छोक एकदम थिक पण थाई गयो छे, बस आ मिश्रन अत्यारे रेडी छे, हावे आपणे बीजा इंग्रीडेंस रेडी करी लाइश्यो, चो तम्हारूगी रूम टेंपरेचर पर नहीं हो, अथवा तो मल्ड थाई गयलू होशे, तो तमने आ मिश्रन अटलू परफेक्ट नहीं बढ़े, हवे एक मोटा बावल मा एक चारणी राखीश्यो, अने तेमा आपणे एक कप गउनो लोट उमेरीश्यो, अत्यार आपणे रूटली बनाव ये शेती लोट नो जूपियोग करेओ छे, तम्हें मल्टी ग्रेंड पन लई शको, ते ना लोटने सारी रिते चारी लईश्यो, अने तेनी अंदर अड़दा कप्ती थोड ओछो चणाना लोट उमेरवानो छे, चणाना लोट थी नानखटाईनो टेक्षर अने स्वाद बने खुब सरस आवता होईचे, अने तेनी साथे बे मोटी चमची रवो उमेरीश्यो, रवा त्यारे बनने लोट अने रवो थाई, डोडगप माप लिधू छे, तो तमारे पन ते हिसापतीद माप लेवानो छे, आ माप प्रमाणे 25-30 नंग नानखटाई रैडी थशे, हाफ टीस्पून बेकिंग पावडर उमेरीश्यो, आपने सोडा नो प्योग नथी करवाना, ब पिलाइची पावडर छे, ते स्कीप करवाना छे, बेच अप्टी जेटलू मीठू उमेरीश्यो, नानखटाई गळी हो छे, परन तुझे बेच अप्टी मीठू छे, तेनो स्वाद खुप सरस आवे छे, अने स्वाद नू बैलेंस पन थाई जाई छे, ड्राइर इंग्र सररचे ने ओछा समाई मां तैयार थाई जाई छे, बदू सारेडिते मिक्स करी, अने सौफ्ट कणक रेडी करी लेवानी छे, में त्यरे घी पोणोकप लीधू छे, तो मारे उपर ती दूध उमेरवानी जरूरत नथी पड़ी, चो तमारे घी पोणोकप थी ओछू लीध चकाई, तो तमारे बेच अपटी सोडा उमेरवा पडशे, अने कणक बांती वगते दूध पण उमेरवा पडशे, नहीं तो तमारे नान खटाईनो टेक्सर छे, ते थोड़ू डिफ्रेंट आउशे, कणक सरस रिते रेडी थाई गई छे, तेमा थी नाना नाना लुवा बनावी, अने तेने हाथेती सरस बॉल बनावी लेवा नाचे, अने थोड़ा प्रेस करी, अने एक प्लेट पर राखेशू, मैं प्लेट पर अतियर बटर पेपर राख्यू हदू, कि जेथी तमारी नान खटाई जे शेप आपेली छे, ते चौटी न जाए, तमारी पासे बटर पेपर ना हुए, तो तमे प्लास्टिक नो पन उपियोग करी शको, नान खटाई ना बॉल्स मा कोई क्रेक्स ना रहे, तेवी रिते तेने सरस रिते रोल करवा नाचे, अने साइज एक सर्खी राखेशू, कि जे थी नान खटाई पन एक सर्खी साइज नी बने, तियारी बेक करी शो, ने तो एकदम फेलाई जोशे, घीचे ते मेल्ट थे जोशे, माटे तैने 15-20 मिनिट माटे रेफ्रेजरेटर माँ मुकी दाईशू, नान खटाई ने रेफ्रेजरेटर माँ मुकी दीता पाची, तमारे ओवन मीना कई रिते बनावी शकाई, ते तियारी बेकिंग माटे रहे औने बगड़े नहीं, हवे आने 10 मिरिट माटे सरस्रीते गरम थवा दैशू, तीमी आज राखवानी चे 15 मिनिटों रेफ्रेजरेटर माँ रेस्ट आपया पाचे नान खटाई छे, तेकदम सरस् फॉर्म थाई गई श्याने पेड़ा जीवी देखाई रही छे, आस्टेच पर ते बेक करवा माटे रैडी छे, बेकिंग माटे तमारू ओवन छे, तेने 10 मिनिट माटे प्री हीट क 15 मिनिटों पार बनावेली जे नान खटाई छे, तेना कलर माँ डिफ्रेंस होई छे, परन्तु स्वाद एक सर्खो लागे छे, तो तमारी पासे ओवन ना होई, तो बिलकुल गबरावानी जरूरत न थी, तमे में कीदू एवरिते कडाई मापन बनावी शकू, आट्रे ने ओण माँ मुकी दैशो, अने बेक करी लएशो, हवे कड़ाई माँ नान खटाई बनावा माटे आपणेची तैयार करीने राखी छे प्लेट, तेना पर नान खटाई ने मुकी दैशो, नान खटाई हम्मेशा थोड़ा थोड़ा अंतरे राखवानी छे, कि जे थी ते बेक अने फुले, तेक बीजा साथे चौटी न जाई, तो आ बातनों खास ध्यान राखवानू छे, आ प्लेट ते तैयार करीला मिठा ना वासन माँ मुकी देवानू छे, मिठा उपर स्टेंड हम्मेशा थोड़ू उचु राखवानू, कि जे थी प्लेट छे ते डाइरेक धिमी राखवानी छे, तो ते बातनों पन ध्यान राखेशू, कड़ाई मा नीचे मीठू राखवा थी अंदरनू टेंपरेचर छे, तेक दम सरस गरम रहे छे, न ओवन जीवू काम करेशे, ओवन मा ट्वेंटी मिनिट्स बेक कर्या पची नान खटाई रेडी थेई गई अने में 10 मिनिट पची दरिक मिनिटे जोयू हतू, तमने आ कलर थोड़ो अलग लाख शे, परेंटू नीचे थी तमें जोशो, तो तेनो कलर चेंज थाई गयो छे, अने नान खटाई मोटी पन थाई गई छे, अत्यार्या रेडी छे, तेने गेस पर थी रिमोव करी लाई लांबो समय राखे शू तो ते बड़ी जिशे, नान खटाई नजिक थी कीवी देखाई छे तमने देखाड़ू, पाचाणू भाग सहेज डार कने आगणू भाग एकदम लाईट आने क्रेक्स वाड़ो छे, पोफेकली बेक थाई छे, तमने तोडी ने पन देखाड़ी किटली सॉफ्ट छे, एकदम टेस्टी याने बनावमा सरड़ेवी घौना लुटनी नान खटैनी मारी आ रेसिपी चोकस्ती ट्राई करो, अने तमने मारी रेसिपी केवी लागी माने कमेंट्स मा जरूरती जानाओ जो, चो तमने मारी रेसिपी पसंद आवी होई, तो तमा आरी चैनल ले सब्सक्राइब करवानू नहीं भूलता, थेंक यू सो मच एवरीवन.